सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप real cricket 24 गेम को खेलते हैं और उसके अंदर आपको प्रॉब्लम आती है, कोई भी प्रॉब्लम हो, जैसे लॉगिन करते हुए प्रॉब्लम आ जाती है और अपनी आपकी गेम जो है क्रैश हो जाती है, खेलते हुए ऑटो बैक हो जाती है, और साइन इन करने में प्रॉब्लम आ रही है, आपकी गेम हैंग कर रही है, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो इसका सॉल्यूशन क्या है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। Real cricket 24 गेम की जितनी भी प्रॉब्लम्स होगी उनका सॉल्यूशन इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहला काम आपको क्या करना होगा, यहाँ पर बेसिक से बेसिक काम मैं आपको बताने वाला हूँ जो आपको करना है। सबसे पहले तो आपको डायरेक्टली प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद अगर आपको यहाँ पर Real cricket 24 का अपडेट आया है तो उसको मेक श्योर अपडेट कर लें। जैसे ही आप Real cricket 24 को अपडेट कर लेंगे, आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको बैक आना है और यहाँ पर आपको डायरेक्टली Real cricket 24 पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐप इन्फो का। इस ऐप इन्फो के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, इसका क्लियर कैश करिए, फिर इसका क्लियर ऑल डेटा भी आप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर कुछ सेटिंग्स और हैं वो भी आप कर सकते हैं, वैसे तो आ, मर्जी है, वैसे मैं आपको बता देता हूँ। जैसे डेटा यूजेज है ये आपकी ऑन होनी चाहिए और यहाँ पर परमिशंस जितनी भी होंगी वो आपकी सभी अनेबल होनी चाहिए। देन उसके बाद आपका क्या है, यहाँ पर देखने को मिल जाता है रिस्ट्रिक्टेड डेटा यूजेज, ये दोनों ही ऑप्शन आपके ऑन होने चाहिए, वाईफाई मोबाइल डेटा। ये सब ऑन करने के बाद बैक आ जाना है और यहाँ पर एक और आप काम कर सकते हैं, देखने को मिल जाता है आपको फोर स्टॉप, फोर स्टॉप भी आप करके देख सकते हैं। ये काम करने के बाद अगर आपका problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना होगा वो जान लीजिए। आपको यहाँ पर एक सबसे लास्ट में आपको बताऊंगा, आपको एक रिपोर्ट भी सबमिट करनी होगी, वो रिपोर्ट भी मैं आपको बता दूंगा, पर उससे पहले आपको क्या करना है वो जान लीजिए। यहाँ पर आपको देख सकते हैं, यहाँ पर पावर बटन दबाने के बाद आपको रिबूट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा या आपके मोबाइल में रिस्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। दोनों में से आप कुछ भी कर लीजिएगा, या तो रिबूट या फिर रिस्टार्ट। तो आपको रिबूट कर लीजिए या रिस्टार्ट कर लीजिए तो भी आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। देन उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी गेम को ओपन करना है Real cricket 24 को। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वो क्या है, वो सेटिंग आपको यहाँ पर करनी होगी। वो क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो जैसे आपकी गेम ओपन हो जाए, देख सकते हैं कुछ इस तरह से, और थोड़ा सा लोड होने देंगे इसको। जैसे आपकी गेम लोड हो जाएगी, यहाँ पर लॉगिन विद गूगल कर लेते हैं।
अब यहाँ पर tap to continue, game load होने देंगे। अब यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है, ऊपर की तरफ सेटिंग देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा क्वालिटी, क्वालिटी का ऑप्शन थर्ड नंबर पर है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ध्यान रखना है, अगर आपके मोबाइल की रैम जो है यहाँ पर दो जी बी की है, एक जी बी की है, तो आपको यहाँ पर गेम खेलने में मोस्टली प्रॉब्लम आएगी। तो आपको क्या करना है, आपकी जो सेटिंग होगी ग्राफिक्स की उसको स्मूथ पर रखना है, जैसे बैलेंस पर नहीं रखना है, स्मूथ पर रखना है। तो आपको यहाँ पर मैं आपको बता दिया है, इसको स्मूथ पर रखें। तो ये डाउनलोड होने लग गया है, इसको कट करेंगे, एक बार इसको हो जाने दे, फिर मैं आपको स्मूथ पर रखना है। स्मूथ पे आने के बाद इसको लो पर रखना है, देन उसको रीसेट टू डिफ़ॉल्ट नीचे की तरफ देखने को मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आपकी सेटिंग को आपको रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करके रीसेट कर लेनी है। देन उसके बाद आपको कुछ बातों का और ध्यान रखना होगा, वो क्या है गाइस वो भी जान लीजिए। पहले तो मैं आपको एक रिपोर्ट लिखनी होगी, वो क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और रिपोर्ट में आपको क्या लिखना है, प्ले स्टोर में आना है, गेम को सर्च कर लेना है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद ऑप्शन देखने को मिल जाता है यहाँ पर ऐप सपोर्ट का, और यहाँ पर फ़ोन नंबर देखने को मिलता है। या तो आप डायरेक्टली कॉल करके इनसे कंसल्ट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं जो प्रॉब्लम है आपकी उससे डिस्कस कर सकते हैं, या फिर ईमेल देखने को मिलती है, ईमेल पर क्लिक करिए, आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे आपकी जीमेल पर। और यहाँ पर आपको रिपोर्ट सबमिट करनी है। रिपोर्ट में क्या लिखना है देख लीजिए। Dear mobile team, currently many players of Real Cricket 24 facing many problem like game crashing, bugs, sign in problem and many more. I already try all possible solution but nothing work. Please fix this problem as soon as possible, thanks. तो आपको ये लिखना है और अपनी जो है मेल आईडी वगैरह जो है यहाँ पर लिख देनी है। अदर मेल मेल पर अगर आप यहाँ पर कुछ रिस्पॉन्स चाहते हैं तो कोई दूसरी मेल भी लिख सकते हैं, नहीं तो इसी मेल पर आपको आपका जो है बता दिया जाएगा कि कैसे कैसे क्या क्या प्रॉब्लम और कैसे सॉल्व होगी। ऊपर पर क्लिक करके आप सेंड कर दीजिएगा। तो ये काम आप यहाँ से कर सकते हैं। और एक बात का आपको ध्यान रखना है, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद अबाउट फ़ोन में आइए और स्टोरेज में चेक कर लीजिए। आपकी स्टोरेज खाली होनी ज़रूरी है, नहीं तो आपकी जो गेम है वो हैंग भी करेगी और ऑटो क्रैश भी हो जाएगी और बैक भी आ सकती है, ऑटो बैक। तो ये काम आप कर लीजिए, स्टोरेज को खाली रखिए। और एक बात का आपको ध्यान रखना होगा, जब भी आप गेम खेलें Real cricket 24, जो बैकग्राउंड में आपकी अदर एप्लीकेशंस होंगी उन सभी को यहाँ से हटा दें। सभी को हटाने के बाद जो है अपनी गेम को खेलें तो आप देखेंगे कोई प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। यही कुछ सॉल्यूशंस थे सभी अपने जो है प्रॉब्लम्स की। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आ जाए मेरे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the take care, love you all.